जय माँ काली मित्रों, आपका मेरे चैनल maakalimaadurgashaktisamwad में स्वागत है। मित्रों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कीजिए जिससे हमारी आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। मित्रों, आज का जो विषय है वो विषय ये है कि सवारी किसी व्यक्ति के शरीर पर क्यों आती है और उसका क्या उद्देश्य होता है, वास्तविक क्या कारण होता है और किस उद्देश्य को पूरा करने के लिए सवारी आपके शरीर पर आती है। देखिए, सवारी अगर किसी के शरीर पर आती है तो उसके बहुत से कारण होते हैं जिसके बारे में हम पहले से ही वीडियो बना चुके हैं। लेकिन अब ये बात आती है कि सवारी हमारे शरीर पर क्यों आई है, वो क्या हमें लाभ देना चाहती है, क्या वो हमें हानि देना चाहती है, वो क्या करना चाहती है और हमसे क्या चाहती है। देखिए, जब भी सवारी आपके शरीर पर आती है तो वो आपके संचित पुण्य जो होते हैं, संचित कर्म जो होते हैं, उसके कारण से आती हैं। आपने कुछ ऐसे पुण्य कर्म किए होते हैं, माँ भगवती को या अपने इष्ट देव को, जो भी आपके इष्ट देव हैं, उनको इस प्रकार से आपने प्रसन्न किया होता है कि वो प्रसन्न होने के कारण आपके शरीर पर सवारी के रूप में आते हैं। तो जब वो सवारी के रूप में आते हैं तो आप उनके आने का उद्देश्य समझ नहीं पाते हैं और ना ही उस कारण को जान पाते हैं कि किस कारण से सवारी आपके शरीर में आई है। दूसरी बात, कुछ लोग ये कहते हैं कि सवारी हमारे शरीर पर आती है लेकिन हम कोई पूजा पाठ नहीं करते, कोई ज़्यादा भजन नहीं करते, ना ही कोई जाप करते हैं, उसके बाद भी सवारी हमारे शरीर पर आती रहती है और माँ भगवती या किसी भी देवी देवता की सवारी आती रहती है, जबकि हम कोई पूजा पाठ नहीं करते। लेकिन आपको ये ज्ञान होना चाहिए कि अगर सवारी आपके शरीर में आ रही है अब और आप पूजा पाठ नहीं करते हैं तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हाँ, अगर आप पूजा पाठ नहीं कर रहे हैं तो उससे जो आपकी सवारी है उसको बल नहीं मिलेगा, वो जैसी है वैसी की वैसी ही रहती रहेगी। यानी माँ भगवती या जिसकी भी सवारी आपके शरीर में आ रही है वो सवारी बिल्कुल ज्यों की त्यों आपके शरीर में बनी रहेगी। ये नहीं कि आपका शरीर छोड़ के वो चली जाए। हाँ, अगर आप कुछ गलतियाँ करते हैं, कुछ ऐसे कार्य करते हैं जो सवारी के विरुद्ध होते हैं, सवारी के नियमों के विरुद्ध होते हैं, तो तब आपका शरीर सवारी छोड़ सकती है। तो इस प्रकार से जब सवारी आती है तो सवारी का जो उद्देश्य होता है वो आपके जीवन को आध्यात्म से जोड़ना होता है। यानी जो प्रथम उद्देश्य हमारा जो सवारी का होता है वो होता है कि हमारा जो ये भौतिक जीवन है, इससे तो हम सभी जुड़े हैं, भौतिक जीवन से सभी व्यक्ति जुड़ते हैं और भौतिक जीवन में ही अधिकांश व्यक्ति जीते हैं। आध्यात्मिक जीवन सबका अलग होता है, भौतिक जीवन सबका अलग होता है। लेकिन कुछ लोग आध्यात्मिक जीवन ज़्यादा जीते हैं, कुछ लोग भौतिक जीवन ज़्यादा जीते हैं। और लेकिन कुछ ऐसे भी व्यक्ति हैं जो केवल भौतिक जीवन ही जीते हैं, अध्यात्म से उनका कोई भी मतलब नहीं होता और वो अध्यात्म में कोई भी विश्वास नहीं करते हैं। तो इस प्रकार से सवारी आती है, आपको आध्यात्मिक पथ पर आगे बढ़ाना चाहती है, आपका जो आध्यात्मिक स्तर है उसको ऊंचा करना चाहती है। वो ये चाहती है कि जिसके शरीर में मैं आई हूँ उसको भगवान की सेवा करनी चाहिए। यानी जिस देवता की भी किरण आती है तो सबसे पहले वो उसी को पुजवाती है। यानी अगर आपके शरीर पर माँ काली आती हैं तो वो आपको माँ काली की ओर लेके जाएँगी। अगर भोलेनाथ की आती है तो भोलेनाथ की ओर लेके जाएँगी, या जिस भी देवी देवता की आएगी आपको वो उसी देवी देवता के साथ जोड़ना चाहेगी। तो वो आपको उसी के लिए दिशा निर्देश करेंगी, उसी के लिए सब कुछ मार्गदर्शन करेंगी। तो लेकिन कुछ व्यक्ति यहाँ ले इस बात को लेकर के भ्रमित हो जाते हैं। अगर सवारी आपको ये कहती है कि आप भोग प्रसाद लगाइए या इस प्रकार जाप कीजिए, आपको शनिवार को भोग लगाना है, माँ काली का जाप करना है, माँ काली का दिया लगाना है या माँ को स्थान देना है, तो इन बातों को लेकर के आप कंफ्यूज हो जाते हैं। आपको ऐसा लगता है कि हम ये सब क्यों करें, लेकिन वास्तविक उद्देश्य सवारी का यही होता है। आप क्या सोचते हैं कि अगर सवारी आई है, हमारे घर में बहुत सारी परेशानी बनी हुई है, जैसे कि धन की परेशानी है, विवाह की परेशानी है, नकारात्मक ऊर्जा की परेशानी है, स्वास्थ्य की परेशानी है, तो ये सवारी जब आई है, यानी माँ भगवती जब यहाँ पर आ रही हैं, यानी हमारे घर में आ रही हैं, तो वो हमारे घर की जो परेशानियाँ हैं उसको दूर क्यों नहीं करती? और अगर माँ आ रही हैं तो माँ के आते हुए हमारे घर में ये परेशानियाँ क्यों हैं? तो लेकिन आप इस बात को नहीं जानते। ये बहुत ही बारीक फ़र्क होता है इन बातों में, बहुत ही छोटा फ़र्क होता है जिसको आप पहचान नहीं पाते, यानी आप इसको अलग नहीं कर पाते। आपके जीवन में जो भी परेशानियाँ चल रही हैं, चाहे वो किसी भी क्षेत्र से संबंधित हो, वो परेशानियाँ आपके प्रारब्ध हैं, यानी आपके जो प्रारब्ध कर्म हैं, यानी आपने जो अपने पहले जन्म में जो कर्म किए थे, यानी आपके जो पूर्व जन्म के संचित कर्म होते हैं, वही उसी से आपके प्रारब्ध का निर्माण होता है और वही प्रारब्ध भोगने के लिए व्यक्ति इस संसार में आता है। तो वही प्रारब्ध है जो आप आज भोग रहे हैं। अगर आपके घर में किसी भी प्रकार की परेशानी है तो वो आपका प्रारब्ध है। जो आप भोग रहे हैं या कह सकते हैं भुगत रहे हैं, वो सब आपका प्रारब्ध कर्म है। लेकिन माँ भगवती अगर आपके शरीर पर आई है तो वो आपके इन्हीं प्रारब्ध कर्मों को पूर्ण करवा के आपको मुक्ति के पथ पर लेना चाहती है, आपको मोक्ष के मार्ग पर लेकर जाना चाहती है और अपने धाम की ओर अग्रसर करना चाहती है। यानी वो ये जाती है, आपका केवल चोला परिवर्तन हुआ है। आत्मा कभी नहीं मरती है, ये भगवान श्री कृष्ण ने गीता में भी कहा है, आत्मा अमर है। तो माँ भगवती जानती है कि जो ये आत्मा है, पहले इसने दूसरे चोले में रहते हुए क्या कर्म किया था, अब इस आत्मा ने ये चोला धारण किया है। तो माँ भगवती आपको शरीर से नहीं पहचानती, वो आपको आत्मा से पहचानती है। तो जब वो आत्मा को आपकी पहचानती है तो ही आपके शरीर में वो प्रवेश करती हैं और आपको आध्यात्मिक क्षेत्र में आगे ले जाना चाहती हैं, जिसमें आप केवल अकेले चलते हैं। ऐसा नहीं है कि आपका घर परिवार भी सभी आध्यात्म की ओर जाते हैं। वो तो आपके घर परिवार वालों का भाग्य होता है, अगर वो आध्यात्म की ओर बढ़ते हैं तो उनको भी मुक्ति का मार्ग मिलता है। अगर वो नहीं बढ़ते हैं तो केवल आप अकेले ही उस मार्ग पर बढ़ जाते हैं।
तो वहाँ पर पहुँच करके आपको एक सदगति प्राप्त होती है, माँ भगवती का धाम प्राप्त होता है, माँ भगवती का आशीर्वाद आपको प्राप्त होता है और माँ भगवती इस संसार को पूर्ण होने के बाद में आपको अपने चरणों में स्थान देती है। ये कोई भी देवी देवता, हम माँ भगवती एक एज ए एग्ज़ाम्पल यानी उदाहरण के रूप में कह रहे हैं तो वो देवता आपको अपने धाम पर स्थान देते हैं। तो इसी उद्देश्य से वो आपके शरीर में आते हैं जिससे कि आप पुण्य कर्म कर सकें। यानी जितना आपने पुण्य कर्म किया है उसके फलस्वरूप तो आपको उनकी सवारी प्राप्त हुई है। अब आप और अन्य पुण्य कर्म करें, यानी और पुण्य कर्म करके आप अच्छे कर्मों को संचित करके इस संसार से अपना जीवन पूरा करके मुक्ति के मार्ग की ओर प्रशस्त हो और माँ भगवती के धाम को पधारें। तो इसलिए सवारी आपके शरीर पे आती है। इसलिए जब कभी भी आपके शरीर पर सवारी आती है या जिनके घरों में भी सवारी आती है तो उनको सवारी की बात को ध्यान से सुनना चाहिए और जो वो पूजा बताती हैं उस पूजा को करना चाहिए, जो उपाय बताती हैं वो उपाय करने चाहिए। और हमारा ऐसा मानना है कि जो लोग पूजा करते हैं, जो लोग पूजा करते हैं, जाप करते हैं, साधना करते हैं, उनके जीवन में परेशानी ऐसा नहीं कहते हम कि नहीं होती है, परेशानियाँ होती हैं, लेकिन उसमें से भी माँ भगवती कोई ना कोई मार्ग ऐसा निकाल देती है जिससे कि आपके कार्य पूर्ण हो जाते हैं। और एक आपका कार्य कोई ना कोई ऐसा भी होता है जो रुकता नहीं है। जैसे कि अगर आपको धन की आवश्यकता है तो धन के कारण आपका कोई कार्य नहीं रुकेगा। माँ भगवती कहीं ना कहीं से प्रबंध करके आपके उस कार्य को पूर्ण अवश्य करेगी, भले ही आपको वो इतना धन ना दे कि आप संचित कर सकें, यानी संचित करने योग्य धर्म आप सॉरी धन आपको वो नहीं देंगी, लेकिन हाँ इतने धन का प्रबंध वो अवश्य कर देंगे जिससे कि आपका कार्य बन जाए। तो इस प्रकार से जो लोग पूजा करते हैं और जो पूजा पाठ करने वाले व्यक्ति होते हैं, माँ भगवती उनके सारे कार्य सिद्ध करती है। भले ही उनकी अवस्था में कोई परिवर्तन करें या ना करें, भले ही वो गरीब से अमीर ना बने, लेकिन कार्य उनके कोई नहीं रुकने देती। तो ये माई का आशीर्वाद होता है, आपके इष्ट देव का आशीर्वाद होता है। तो जिन व्यक्तियों पर भी सवारी आ रही है तो वो इस बात को समझे और माँ भगवती से भौतिक कार्य ना निकलवाएँ। यानी कि आप माँ से ये ना कहें कि हमारे कष्ट निवारण कर दो, आप हमारे लिए धन का प्रबंध कर दो, हमारे लिए भूमि का प्रबंध कर दो। आप माँ भगवती से ये एक बात कह सकते हैं कि महारानी आप हमारे सभी कष्टों को दूर करो और कष्टों में जो भी कष्ट आपके जीवन में होंगे महारानी उनको सभी को दूर करेगी। लेकिन माँ भगवती से कभी भी आप बार बार ना तो शिकायत करें, ये बात ध्यान रखें कि शक्तियों से कभी शिकायत नहीं करनी चाहिए, ना ही उनको कभी ताना मारना चाहिए। जब वो आए तो उनके सामने आप सभी को नतमस्तक होना चाहिए, उनका सम्मान करना चाहिए, तो वो आपको आशीर्वाद दे जाती हैं और आशीर्वाद के स्वरूप सही समय आने पर आपके सभी कार्य स्वतः ही सिद्ध हो जाते हैं। तो मित्रों, ये थी जानकारी आप सभी के लिए। माँ भगवती से यही प्रार्थना करते हैं कि वो आपके भंडारे भरती रहे, आपकी सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करती रहे, आप पे अपना पूर्ण आशीर्वाद बना के रखे। तब तक के लिए जय महाकाली, जय महाकाल।